मैं हूँ प्रिया दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा होम फेशियल जिसे यूज करने के पाद अगर आपके पेस पे डार्क स्पोर्ट्स हैं, पिग्मेंटेशन हैं, अनिवन स्किन टोन हैं या फिंपल्स के मार्ट्स रह गए हैं तो उनको ये बिलकुल गायब करने में मदद करेगा, वो कैसे उसके लिए तो आपको मेरी वीडियो देखनी पड़ेगी, ये फेशियल जो है आप घर में असानी से कर सकते हो, पालर जानी की जुरत नहीं है, इस फेशियल को आप वीक में एक बार करो तो आपको फर्स्ट बार ले सको, तो उसके लिए आप मेरी वीडियो देख लो पूरी सही से, और साथ ही मुझे कमेंट करके बता दो कि इसके प्रॉब्लम आपको कौन सी हो रही है, जिससे मैं आने वाली वीडियो में आपकी हेल्प कर सको, और दोस्तों इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडि कैसी लगी, तो आईए जल्दी से वीडियो देख लीजिए, पिग्मेंटेशन फेशल का फर्स टेप है क्लिंजिंग, आप अपने पसंद की किसी भी फेस वाश से, अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, और उसके बाद आप लीजिए कच्चा दूद, अब हम कच् पैट को डुबोईए और उससे अपने फेस को क्लीन करिए, साथ ही साथ नेक को क्लीन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, अब आते हैं सेकंड स्टेप पे, सेकंड स्टेप है एक्सफोलियेशन, इसमें हम तयार करेंगे एक डियाइवाई इसकिन वाइटनिंग स्क्रॉब जिसके लिए आपको एक चम्मच चावल का आटा लेना है, अगर आपको चावल का आटा सूट नहीं करता तो आप बेसन ले सकते हो और उसमें आप डालिए एक छोटे से टमाटर का रस, फिर आप इसमें डालेंगे आधा चम्मच मलाई, फ्रेश मलाई डालेंगे अगर पाइली स्किन वाले मलाई ना डाले, इसकी जगे आप दही या फिर दूद का यूज भी कर सकते हो, फिर इसको अच्छे से मिक्स करके इस स्क्रब को तयार कर लो, अब इस DIY स्क्रब को नॉर्मल स्क्रब जैसे आप करते हो, वैसे ही लगा के स्क्रबिंग करनी है, बहुत हलके हाथों से, अपनी फिंगर टेक्ट की हेल्प से सर्कुलर मोशन में करते हुए, इसको स्क्रब करिए, और अगर आपके माउथ के चारो तरफ या अपर लिप पे, या फिर फेस पे, जहां पे भी डार्क स्पॉर्ट पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम है, वहां ज्यादा टा क्योंकि ऐसा नहीं है कि पिग्मेंटेशन आपके फेस पे है, तो गले को भूल जाए, नैक की भी स्क्रबिंग जरूरी होती है, जिससे आपका फेस और नैक एक स्किन का लगे, इस स्क्रब को बनाने के लिए मैंने चावल एट किया है, यानि की राइस फ्लार, इसमें स्कि प्रॉपर्टीज होती है, जो कि दाग धबो को मिटाने में बहुत जादा हल्प करती है, रिमूव करती है डार्क स्पॉट्स को साथ ही इसमें टमाटर यूज किया है, इसमें भरपूर मात्रा में अंटी ऑक्सिदेंट्स और विटामिन सी होता है, जो कि पिग्मेंटेशन को रिमूव करने में मदद करता है, और मलाई इसलिए अट की गई है, जिससे कि जिनकी ड्राय स्किन है, नॉर्मल स्किन है, इस स्क्रब से उनका फेस और ड्राय ना हो जाए, तो इसलिए मलाई डालना बिलकुल ना भूलें, और ड्राय स्किन वाले इसमें दूद और दही स्क्रबिंग करने के बाद अपने फेस को दो के पोच लीजिए अब आते हैं थर्ड स्टेप पे इसमें हम बनाएंगे खास फेस क्रीम जो की पिग्मेंटेशन डार्क स्पॉट्स के लिए हैं इसमें आपको लेना है ऐलोविरा जेल या फिर औरिंग जेल मैं रिकमेंट करूं या फिर ओनलाइन परचेस कर सकते हो जिस ब्रैंड का मैं यूज कर रही हूं उसका लिंक मैंने नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है तो चेक कर लीजिएगा अब इसमें मैं आट करूंगी टर्मरिक असेंशल ओयल यानि हल्दी का असेंशल ओयल यह बहुत जादा फाइदे मंद है फेस को ग्लोइंग फेस, क्लीन फेस बनाने के लिए तो इसकी तीन से चार ड्रॉप मैं आट करूंगी अगर आप चाहो एसेंशल ओयल नहीं यूज करना है तो आप यूज कर सकते हो वन पिंच हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर डाल के इसको मिक्स करो अब मैं इसको अपने फेस पर लगा लूँगी और अब मैं आपको दिखाऊंगी कुछ फेशल स्टेप्स मसाज करने के जो की बहुत जादा असान होते हैं और फाइदा देते हैं हमारे फेस को ग्लोइंग फेस बनाने के लिए हमेशा जब भी मसाज करें अफवर में आपको मसाज करनी होती इस तरह से इसके कुछ स्टेप्स होते हैं इस तरह से आप अपने फिंगर को फोल्ड करके इनको भी अपवर डिरेक्शन में सर्कुलर मोशन में मसाज करिए तो ऐसा करने से हमारे फेस पे ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है और हमारे फेस पे एक glow आता है और pigmentation dark spots भी धीमे-धीमे remove होने लगते हैं तो जो steps में आपको दिखा रही हूँ उसी तरह से आपको follow करना है अगर आप चाहते हो मैं facial massage की detail video बनाऊं जिसमें मैं सारे steps आपको दिखाऊं तो comment करके जरूर बताईएगा और फिर अपने face को इस तरह से tap tap जरूर करें और अपने neck पे भी massage करना ना भूले यहाँ पे भी आपको अपवर direction में massage करनी होती है massage में जादा time दे जब भी आप facial कर रहे हों कम से कम 10 मिनट तो जरूर करें अपने face पे massage fourth step है face pack अब इसमें हम एक DIY face pack बनाएंगे जो कि skin whitening face pack है इसके लिए आपको एक कटोरी लेनी है उसमें डालना है आधा चम्मच मुलैठी पाउडर यह holistic तत्व का मुलैठी पाउडर है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है प्योर है बिलकुल मैं इसे काफी टाइम से यूज़ कर रही हूँ इसके बाद आप इसमें डालिए आधा चम्मच orange peel powder यह भी skin whitening के लिए बहुत ही जादा अच्छा होता है फिर इसमें आप rose water मिला कर इसका paste बना लीजे smooth और अब आपका DIY face pack तयार है इस पैक बनाने के बाद जैसे आप face pack लगाते हो वैसे अपने face और neck पे इस face pack को apply कर लो और जब यह सूख चाएगा पूरी तरह तो पानी से धो के इसको साफ कर लो इसमें मैंने मुलेठी powder डाला है और orange peel powder डाला है जो की बहुत जादा फाइदे मंद है dark spots और pigmentation को remove करने के लिए जब यह सूख जाएगा तो अपने चहरे को pat dry कर लेना यानि सुखा लेना तो आप देखोगे first बार में ही आपको इसका result मिलेगा face बिल्कुल clean लगता है बिल्कुल fresh लगता है और इस facial को करने के बाद एक चीज़ और करनी है अपने face को moisturize करना है चाहे तो अपने पसंद की कोई भी cream लगाओ moisturizer लगाओ या फिर जो serum यूज़ करते हो वो लगा सकते हो मैं यहाँ पर ये वाला argan oil with gold leaf facial oil यूज़ कर रही हूँ जो कि मैं हर रात यूज़ करती हूँ winter में क्योंकि ये मेरे face को बिल्कुल dry नहीं होने देता हो face को बहुत अच्छे से smooth और soft बना के रखता है glowing रखता है तो अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो नीचे link दिया है ये कौन सा facial oil है चेक जरूर करना और साथ ही दोस्तो इस facial को आप week में एक बार जरूर करो और अगर आपको ये facial अच्छा लग रहा है तो like करना बिल्कुल भी मत भूलना और नीचे description box भी चेक करना सारे link वहाँ पे दिये हुए है तो देखा दोस्तो आपने कितना आसान है इस facial को करना तो इसको आप week में एक बार जरूर करो अच्छा फाइदे के लिए जब आप इसको करने लगोगे तो आपको इसकी एक आदत सी पढ़ जाएगी और आपको कुछे दिन में दिखेगा वैसे तो इसका असर आपको पहली बार में दिखेगा जैसा कि आपने देखा मैंने करा और मेरे face पे पूरा glow नजर आया तो इसी तरह से आपका face भी glowing face बन जाएगा clean and clear बन जाएगा तो इस facial को ज़रूर करिए साथ ही मुझे comment करके बताईए ये वीडियो कैसी लगी ये facial कैसा लगा easy है या नहीं और साथ ही इस वीडियो को like जरूर करना share करना अपने दोस्तों के साथ और मुझे instagram और facebook पे follow करो और जादा updates के बिल्कुल नहीं कर रहे हो और मेरे channel subscribe कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो तो मैं मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care